हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे गुजरात वर्सेस हैदराबाद के बीच जो होने वाला Vijay hazare trophy का मैच। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज। आपको स्मॉल लीग के साथ यहाँ पे Grand League की तीन टीम देने वाला हूँ और आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ देने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको ज्वाइन कर लेना, Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं अब वीडियो को स्टार्ट। तो बात करें यहाँ पे आपके लिए टीम कौन सी स्ट्रॉन्ग रहने वाली है, किस बेसिस पर आपको टीम बनानी है, वो सारी चीज़ आपके इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। जो ये सूरत का ग्राउंड है उस पर आपको एक्सपेक्टेड स्कोर क्या रहने वाला है, यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 260 के अराउंड स्कोर आपको ऑन एन एवरेज देखने को मिल सकता है। और वहीं बात करें अभी तक टूर्नामेंट में जो टीम अच्छी रही है, यहाँ पे गुजरात ने तीन मैचेस खेले और तीनों के तीनों विन करे। और वहीं बात करें यहाँ पे हैदराबाद की, तो हैदराबाद ने भी दो मैचेस खेले और दोनों के दोनों विन करे हैं। तो दोनों टीम अपनी विनिंग ट्रैक पे चलते हुए आ रहे हैं और एक्सपेक्टेशन है कि दोनों टीम का एक कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिशन आपको अच्छा देखने को मिल सकता है। और एक दो ऐसे प्लेयर है जो आपको Grand League में सुपर डुपर रहेंगे, जिसमें से एक है आर कलारिया। अभी तक एक भी मैच नहीं खेला, अगर ये खेलता आपके लिए Grand League का तुरुप का एक रहेगा, क्यों रहेगा वो मैं आपको आपके वीडियो में बताने वाला हूँ। तो देखो फटाफट से मैं एनालाइज करके बताता हूँ लास्ट मैच का स्कोर कार्ड, और आपको मैं अभी तक जो भी प्लेयरों के बारे में होगा हर चीज़ बता दूंगा। ये स्कोर कार्ड जरूर देखना और ध्यान से सुनना। बात करें ध्रुव रावल के बारे में, तो ध्रुव रावल इनके लिए ओपन करने वाला और प्लस विकेट कीपिंग कर रहा है। विकेट कीपिंग करने का सबसे बड़ा फायदा में ये मिलने वाला है, कैचिंग और स्टंपिंग के पॉइंट देगा। तो ध्रुव रावल के इंपॉर्टेंस को समझना इंपॉर्टेंट रहेगा। मान लिया प्लस टॉप ऑर्डर है, बैटिंग कर रहा है, ओपन कर रहा है, चाहे टीम पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, टीम बैटिंग आनी आनी है और फॉर्म में भी चल रहा है अभी तक, पूरे टूर्नामेंट अच्छे टच में नजर भी आया है। तो ध्रुव रावल को हंड्रेड परसेंट टीम में आपको लेना ही लेना स्मॉल लीग की अपनी। बात करें यहाँ पे प्रियांक पांचाल, देखो प्रियांक पांचाल है बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर। आपको I think इसके बारे में थोड़ा पास्ट में बताऊं तो, तो इतना बड़ा प्लेयर है कि इंडिया ए, इंडिया बी वगैरह के लिए भी खेल चुका है और एक अच्छे लेवल तक इंडिया को रिप्रेजेंट कर चुका है। तो डेफिनेटली प्रियांक पांचाल की इंपॉर्टेंस को आप समझना, बहुत अच्छा बैट्समैन है, प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है। तो प्रियांक पांचाल हमारे इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन आपको मैं रिकमेंड ये करूंगा कि कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए प्रियांक पांचाल बन सकता है और प्रियांक पांचाल को जरूर ट्राई करना। दो से तीन या चार या पाँच ओवर भी डाल सकता है, प्लस आपको यहाँ पे बैटिंग में टॉप ऑर्डर बैटिंग करता नजर आएगा और टीम का कैप्टन भी है। सबसे बड़ी बात, इंडिया को अच्छे लेवल तक रिप्रेजेंट कर चुका है। बाकी है भार्गव मेराई, आप ले सकते हो, अच्छा बैट्समैन है, क्लासिक है और अच्छा क्लास बैट्समैन है, बट इसको मैं रिकमेंड करूंगा आप ज़्यादा Grand League में ट्राई करोगे तो अच्छा रहेगा कि फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हुए आएगा और अच्छा स्कोर इसने एक दो मैच पहले किया भी है। और यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि टीम में आप ट्राई करना है स्पेशल Grand League में भार्गव मेहरई को। बाकी बात करें यहाँ पे हेत पटेल, देखो विकेट कीपिंग ऑप्शन में आपको दो प्लेयर दे रखे होंगे, ध्रुव रावल एक यहाँ पे हेत पटेल, बट इंपॉर्टेंस ही रहेगी मेरे अकॉर्डिंग देखो तो यहाँ पे ध्रुव रावल की क्यों रहेगी, इसके पीछे विकेट कीपिंग ये कर रहा है और कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिलेंगे। और बाकी हेत पटेल भी अच्छे टच में नजर आया, लास्ट में तो सेंचुरी स्कोर कर गया, बट मैं आपको अगर दोनों में से एक पिक करने का ऑप्शन दूँ तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ध्रुव पटेल के साथ जाना। बाकी हेत पटेल और भार्गव मेहराई जो ऐसे प्लेयर है जिसको आप Grand League में ट्राई करना। बाकी है चिराग गांधी जो कि एक अच्छा बैट्समैन है और मिडिल ऑर्डर का इनका और काफ़ी अच्छी बैटिंग करता है, बट हमारे लिए स्मॉल लीग में इतना बेस्ट ऑप्शन रहेगा नहीं, क्योंकि हम एक ऐसा प्लेयर ट्राई करने की ट्राई कोशिश करेंगे जो हमें थोड़ी बॉलिंग करते हुए नजर आए। तो यहाँ पे हम थोड़ा ऐसे प्लेयरों को पिक पिक करेंगे जो हमें थोड़ा बैटिंग के साथ बॉलिंग करते हुए नजर आए। तो यहाँ पे डेफिनेटली जो ये मिडिल ऑर्डर में तीन प्लेयर है ये आपको जरूर ट्राई करने है Grand League के लिए, और स्मॉल खासकर से यहाँ पे भार्गव मेराई को और यहाँ पे हेत पटेल को। बाकी बात करें यहाँ पे रिपुल पटेल हमारे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी पीयूष चावला के बारे में बात करें तो पीयूष चावला तो I think आप पता ही होगा इंडिया के लिए खेल चुका है और इंडिया के लिए 2011 वर्ल्ड कप का भी पार्ट रहा है और बहुत अच्छा प्लेयर है पीयूष चावला और लेग स्पिन बॉलर है और डेफिनेटली आपको स्पिन के साथ साथ और इसकी बैटिंग की कैपेबिलिटी भी आपको पता ना हो तो बता देता हूँ, ये डोमेस्टिक लेवल में सेंचुरीज वगैरह भी कर चुका है और बहुत बढ़िया प्लेयर है पीयूष चावला। आपको इसको Grand League में कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी देनी है, दस ओवर अपने कंप्लीट करेगा, लेग स्पिन बॉलर है और आपको रिकमेंड करना है Grand League में कैप्टन या वाइस कैप्टन, स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर जरूर लेना पर। बाकी चिंतन गाजा आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएगा, यहाँ से चिंतन गाजा को अपनी टीम में लेके जाने वाला हूँ मैं। तो तेजस पटेल पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हुए नजर आ सकता है, बट मे भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा यहाँ पे चावला। चिंतन गाजा तो आपको बॉलिंग भी करते हुए नजर आएगा, आठ से दस ओवर चावला दस ओवर तक डालते हुए नजर आएगा। Ripal Patel part time bowler, Tejas Patel भी एक्सपेक्टेशंस नहीं है कि पूरे फुल ओवर डालेगा, बट आपको बॉलिंग में लिमिटेड ऑप्शन दूँ तो मैं आपको किन के साथ जाना है, एक तो यहाँ पे जाना है ए नकास वल्ला के बारे में साथ, क्योंकि अभी ये लास्ट मैच में, इससे पहले वाले मैच में या इसी मैच में छः विकेट लेके आ रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा और बहुत अच्छा प्लेयर है। लास्ट सीजन भी इसका काफ़ी अच्छा गया था, इस सीजन भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है और I think ये टॉप फाइव विकेट टेकर्स में अभी चल रहा है पूरे टूर्नामेंट में नगास वल्ला। तो टीम में लेना है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, बहुत बढ़िया अच्छा बॉलर है, अपनी टीम में जरूर लेना। डेथ में बॉलिंग करेगा, डेथ का मतलब होता है चालीस से पचास ओवर के बीच में, तो नगास वल्ला इंपॉर्टेंट रहेगा। एच पटेल आपको बॉलिंग करते नजर आएगा, ये भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, तो यहाँ पे दस ओवर तक ये एक्सपेक्टेशन है कंप्लीट करेगा। और आपको मैं पूरा एक ब्रीफ देने वाला हूँ अब कौन सा प्लेयर कितना इंपॉर्टेंट। देखो ध्रुव रावल को इसलिए लेना है कि विकेट कीपर है, प्लस ओपन करेगा और हमारे लिए स्मॉल लीग में अच्छा ऑप्शन रहेगा। बाकी प्रियंक पांचाल और इसको लेना ही लेना है। बाकी आपको स्मॉल लीग में थोड़ा डिफरेंट जाना है तो यहाँ पे एच पटेल का जा सकते, एच पटेल का जा सकते हो। बाकी Grand League में आपके दो ऑप्शन अवेलेबल है, चिराग गांधी, ये तीन ऑप्शन अवेलेबल है, चिराग गांधी, एच पटेल और यहाँ पे है आ, भार्गव में रही। Then यहाँ पे इनको इग्नोर करना है दो प्लेयरों को जिनको मैं आपको ज़्यादा प्लेयर रिकमेंड करूँगा नहीं। चावला और गाजा को स्मॉल लीग Grand League दोनों में लेके चलना है। बाकी यहाँ पे एच पटेल और नगास वल्ला को हम स्मॉल लीग में लेके जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये कुछ मैंने आपको ऑप्शन दिया। बाकी बॉलिंग में अगर आप देख पाओगे कौन कितने ओवर करके आ रहा है, नगास वल्ला अपने दस ओवर पूरे करते हुए नजर आएगा और यहाँ पे नगावस नगा नगावस नगावस वल्ला। बाकी यहाँ पे है चिंतन गाजा, जो भी आपको ये भी एक्सपेक्टेड दस ओवर तक डालेगा, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ forty three point three over हुए थे। तो ये दस, ये दो बंदे आपको डेथ ओवर से बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे हार्दिक पटेल के साथ। तो चालीस से पचास ओवर का जो टाइम होता है वो होता है डेथ ओवर्स। डेथ ओवर्स का मतलब होता है कि डेथ ओवर्स का मतलब ये हो गया कि आपको ये डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, जहां विकेट मिलने के चांसेस हाई होते हैं, क्योंकि अपोनेंट टीम वहाँ रन रेट बढ़ाने के लिए तेज खेलती है। तो नगास वल्ला, चिंतन गाजा और यहाँ पे है आपके लिए हार्दिक पटेल, आपको डेथ ओवर से बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं। इवन पीयूष चावला भी बॉलिंग कर लेता है। तो यहाँ पे ये तीन चार इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, तो इन दोनों पे ध्यान रखना। बाकी तेजस पटेल मेरे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। और यहाँ पे रिपल पटेल जो ऐसे है कि थोड़ा थोड़ी बैटिंग कर लेते हैं, थोड़ी बॉलिंग कर लेते हैं, बट एक कंप्लीट ऑलराउंडर का रोल प्ले नहीं करते, तो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। और आपको थोड़ा डिफरेंट जाना हो तो Grand League में आप रिपल पटेल को सकते हैं, बट यहाँ पे तेजस पटेल मेरे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। बाकी मैं हार्दिक पटेल का जाने वाला हूँ, पीयूष चावला का जाना और प्रियांक पंचाल तो ओपन बैटिंग कर ही रहा है। अब आते हैं अब हैदराबाद की टीम के ऊपर। अब ध्यान से सुनना, तन्मय अग्रवाल इनकी टीम का सबसे बेस्ट बैट्समैन और कैप्टन भी, और बहुत बढ़िया प्लेयर है, टीम में लेके जाना। इवन वाइस कैप्टनसी भी इसको आप दे सकते हो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो, क्योंकि फॉर्म में चल रहा है ऑलरेडी। I think एक सेंचुरी भी स्कोर कर चुका है और एक अस्सी के आसपास स्कोर भी कर चुका है। Then इसके साथ जो प्लेयर आ रहा है, और तन्मय अग्रवाल आज से नहीं खेल रहा, बहुत लंबे टाइम से खेल रहा है, एक्सपीरियंस बहुत तगड़ा है इसको डोमेस्टिक लेवल का। बाकी आता है तिलक वर्मा, अभी रिसेंट में जो अंडर नाइनटीन गया उसमें one of the best batsman रहा था मिडिल ऑर्डर में इंडिया के लिए। और सब दूसरी बात करें, अभी इसने स्टार्टिंग के दो मैच खेले जिसमें से एक मैच में ये one fifty six run score करके भी आ रहा है और ये टॉप फाइव या टेन रन गेटर्स में भी चल रहा है पूरे टूर्नामेंट में। तो यहाँ पे है तिलक वर्मा पे ध्यान रख के चलना, बहुत अच्छा बॉल प्लेयर बैट्समैन है, प्लस फॉर्म में भी, और तीसरी बात ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है। तो तन्मय अग्रवाल और तिलक वर्मा दो इनकी टीम के रहेंगे जान, और इन दोनों में से कोई एक बड़ी इनिंग खेल सकता है। बाकी बात करें हिमालय अग्रवाल के बारे में, ठीक प्लेयर है बट मे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं जितना हमारे लिए ये दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। और ठीक ठाक प्लेयर है हिमालय अग्रवाल, बट हमारे लिए ऐसा प्लेयर नहीं है कि मैं आपको ज़्यादा रिकमेंड करूँ। बाकी है भवांका संदीप, जो कि इनकी टीम का एक ऐसा ऑलराउंडर है जो गेम चेंजर है, और मैं बोल सकता हूँ कि टीम का one of the best allrounder है। और यहाँ पे भवंका संदीप और भी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी और टी ट्वेंटी का टूर्नामेंट गया, उसमें भी इसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी। ये एक्सपेक्टेशंस है कि कभी ये तीन ओवर डालता, कभी चार करता, कभी पाँच करता, किसी मैच में पूरे दस ओवर भी कर लेता है। तो आपको ध्यान रख के चलना है भवंका संदीप के लिए। और I think ये left arm orthodox spin bowling करता है, तो ध्यान रखना है यहाँ पे तीन प्लेयर को टीम में लेना ही लेना है, तन्मय अग्रवाल, तिलक वर्मा, भवंका संदीप। ऑलराउंडर का रोल प्ले करेगा भवंका संदीप अपनी टीम के लिए। बाकी मिक्किल जायसवाल इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। रवि तेजा इनका बॉलिंग ऑलराउंडर, काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर, काफ़ी अच्छा प्लेयर है, तो मैं इसके साथ जाने वाला हूँ रवि तेजा के साथ। और आपको ये दस ओवर डालेगा, प्लस यहाँ पे आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आएगा और टीम का एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा यहाँ पे। Then इनके लिए आने वाला है जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है रवि तेजा के बाद बात करें तो यहाँ पे रेडी बॉल इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा क्योंकि अपोनेंट का विकेट कीपर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये है Grand League पिक, क्योंकि ये अच्छी बैटिंग कर लेता है, फिनिशिंग का रोल अच्छा प्ले करता है। साथ में बात करें आपको ये सात से आठ ओवर डालते हुए नजर आएगा त्यागा राजन, तो इंपॉर्टेंट रहेगा Grand League के लिए। बाकी छामा मिलिंद इनकी टीम का जो बेस्ट बॉलिंग ऑलराउंडर बोलूँ तो वो ये है, दस ओवर डालेगा और लास्ट मैच में आई थिंक इससे पहले वाले मैच में पाँच विकेट भी लेके आ रहा है और ये दस ओवर कंप्लीट करेगा और आपको यहाँ पे middle lower down the order batting भी अच्छी कर लेता है। और दूसरी बात करें डेथ ओवर से बॉलिंग करता है यहाँ पे ये चालीस से पचास ओवर के बीच जो डेथ ओवर्स का टाइम होता है वहाँ ये काफ़ी अच्छी बॉलिंग करता है, तो ध्यान रख के चलना, डेथ ओवर्स में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करता है यहाँ पे छामा मिलिंद। तो टीम में मैं लेकर जाने वाला हूँ। देन यहाँ पे मेहदी हसन जो कि left arm orthodox spin bowler है, तो इसके साथ मैं जाने वाला हूँ। Grand League में। स्मॉल लीग में इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। बाकी अजय देव गौड़ लास्ट मैच अच्छी बॉलिंग करी है और तो इसको आप चाहो तो स्मॉल लीग में रिकमेंड कर सकते हो। बाकी इनके बाद जो बॉलिंग में अगर ऑप्शन देखोगे तो कौन कौन कितने ओवर डाल रहा है, छामा मिलिंद आपको यहाँ पे दस ओवर डालते नजर आएगा, रवि तेजा नौ से दस ओवर, हसन Grand League की पिक है, ये भी दस ओवर डालेगा, स्पिन बॉलर है। यहाँ पे बात करें त्यागा राजन भी आपको डालना पड़ेगा, Grand League के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा, स्मॉल लीग में ज़्यादा अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। बाकी अजय देव गौड़ के बारे में बात करें तो लास्ट वाले मैच में अच्छी बॉलिंग करी तो इसको आप स्मॉल लीग में रिकमेंड कर सकते हो। बाकी भगवान संदीप जो ऑलराउंडर का रोल प्ले करेगा इसको अपनी टीम में रख के चलना है। तो इंपॉर्टेंट कौन है, एक दो स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन और चार, इन चारों पे हमें फोकस रखना है। तो देखो मैंने सब कुछ कंसीडर करते हुए हर चीज़ पॉइंट को रखते हुए मैंने आपके लिए एक बैलेंस टीम बनाने की कोशिश करी, तो मेरे अकॉर्डिंग ये टीम बन सकती है। बाकी रीज़न बताता हूँ मैं आपको हर प्लेयर को लेने के उसके पीछे। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको जैसे बता चुका हूँ कि गुजरात के दोनों विकेट कीपिंग ऑप्शन अच्छे रहेंगे, या तो हेत पटेल या फिर और डी रावल को। बाकी अपोनेंट टीम का जो विकेट कीपर वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। तो यहाँ पे अगर आपको विकेट कीपिंग में देखो तो विकेट कीपिंग यहाँ पे डी पटेल कर रहा है, तो इसलिए मैं इसके साथ जा रहा हूँ और प्लस ओपन भी कर रहा है। बाकी एच पटेल आप Grand League में ट्राई कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ डी रावल के साथ। बाकी यहाँ बात करें यहाँ पे टी वर्मा के साथ गया हूँ, यहाँ पे मैं यहाँ पे गया पी पांचाल, यहाँ पे प्रियंक पांचाल, यहाँ पे तन्मय अग्रवाल। बाकी नीचे देखोगे तो यहाँ पे सी गांधी जो रहेगा बट बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे, इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंस स्मॉल लीग में नहीं दे रहा। बाकी Himalaya Agarwal first round batting करने आएगा और यहाँ पे बात करें तो नीचे और कोई इतना इंपॉर्टेंट मुझे नज़र आता नहीं है। तो आपको Grand League में ट्राई करना हो तो इन दोनों में से किसी को Grand League में ट्राई कर सकता है कि आपस में आपका क्लैश ना हो। फिलहाल जो स्मॉल लीग के लिए तीन बेस्ट पिक मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। बाकी यहाँ पे मैं चिंतन गाजा के साथ बवंका संदीप। बाकी Grand League में आपको जो दो प्लेयर ट्राई करना है उसमें से एक है यहाँ पे भार्गव मेराई। और नीचे बात करें तो यहाँ पे और देखो तो मिक्किल जायसवाल इंपॉर्टेंट नहीं है, एस रेडी इंपॉर्टेंट। बाकी एक प्लेयर है यहाँ पे रुश कलारिया। अब रुश कलारिया के बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में याद हो तो मैंने कोई चीज़ बोली थी, रुश कलारिया क्यों इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट सीजन में इसने ग्यारह मैचेस में इक्कीस विकेट्स निकाले थे, अभी तक एक भी मैच इस टूर्नामेंट में खेला नहीं। अगर एक खेलता है तो समझ सकते हो आपके लिए कितना बड़ा तुरुप का एक रहेगा। इवन इसे Grand League में आप कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो अगर यहाँ पे रुश कलारिया खेलता है तो। ध्यान रखना टॉस के टाइम पे यहाँ पे रुश कलारिया खेलेगा तो आपको जरूर ट्राई करना है। और, और जिन्होंने वीडियो देख रहे होंगे वो उनको ध्यान रहेगा ये चीज़, क्योंकि लास्ट टाइम पे जो वीडियो आती है तो लाइनअप आती है तो वहाँ पे थोड़ा ध्यान रहता नहीं है। तो यहाँ पे अगर आपको मैंने वीडियो में ये चीज़ पहले बता दिया, रुश कलारिया दिखता है, भले मैं आपको टेलीग्राम पे फाइनल में ये ना बोलूँ कि रुश कलारिया को Grand League में ट्राई करो, तो आपको Grand League में जरूर ट्राई करना अगर ये खेलेगा रुश कलारिया। बाकी आपको लाइनअप वहीं मिलेगी टेलीग्राम पे। बाकी भार्गव मेरा ही Grand League पे। बाकी फिलहाल मैं जा रहा हूँ ये दो ऑप्शन के साथ, चावला के साथ गया हूँ, छावा मिल गया हूँ, नगास नगा नगास नगवा नगवस वल्ला के साथ गया हूँ। बाकी यहाँ पे मैंने रवि तेजा को लिया है और यहाँ पे जो मेरे को लास्ट ऑप्शन नजर आ रहा है किसके आता हूँ ग्यारह प्लेयर, आप चाहो तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। अगर नग, रुश कलारिया खेलता है तो रुश कलारिया के साथ जाएंगे ग्यारह प्लेयर के रूप में। बाकी अभी रुश कलारिया खेल नहीं रहा तो यहाँ पे मैं तीन प्लेयर ऑप्शन अवेलेबल है, एच पटेल, ए देवगौड़, तीसरा ऑप्शन अवेलेबल है आपके पास यहाँ पे हसन। तो मैं आपको जो रिकमेंड करूँगा तो मेरे अकॉर्डिंग एच पटेल और यहाँ पे आप जाओ तो गॉड के साथ जा सकते हो। तो फिलहाल ये मैं आपको दो ऑप्शन दूंगा, तो इन दोनों में से आपको किसी को पिक करना है तो यहाँ पे मैं फिलहाल यहाँ पे पिक कर लेता हूँ देवगौड़ को। कैप्टनसी मैंने दी यहाँ पे पांचाल को, वाइस कैप्टनसी तन्मय अग्रवाल को। आपके पास जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन है तिलक वर्मा, पीयूष चावला, बावंका संदीप, ये कुछ तीन चार ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। बाकी चिंतन गाजा वगैरह Grand League में ट्राई करो तो ऑप्शन अच्छे रहेंगे। बाकी आते हैं अब Grand League की टीम के ऊपर। तो Grand League की स्मॉल लीग की टीम दिया हुई है, Grand League की टीम मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने Grand League की टीम और विकेट कीपिंग में कोई चेंज नहीं करा है। कैप्टनसी मैंने रावल को, पांचाल को ही दिया है, यहाँ पे मैंने इनमें कोई चेंज नहीं करा है। नीचे मैंने एक चेंज करा है, यहाँ पे एच पटेल को लिया, किसकी जगह, गॉड की जगह। कैप्टनसी मैंने इसको दिया, वाइस कैप्टनसी मैंने पीयूष चावला को दिया है। अब Grand League की टीम टू मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी अच्छी आपके लिए। यहाँ पे मैंने कैप्टन विकेट कीपिंग में फर्दर कोई चेंज नहीं करा। वाइस कैप्टनसी पांचाल, कैप्टनसी मैंने बवंका संदीप को, जो थोड़ा डिफरेंट रहेगा। बाकी यहाँ पे मैंने तिलक वर्मा की जगह हिमालय अग्रवाल को लिया है, यहाँ पे चिंतन गाजा को लिया, यहाँ पे मैंने भार्गव मेराई को लिया। तो ये मैंने बिल्कुल Grand League की टीम बिल्कुल बहुत रिस्की बनाई है। तो ये Grand League की टीम टू है जो बहुत रिस्की है, अगर आएगा तो बड़ा अमाउंट आएगा, नहीं तो आपको ये डेफिनेटली चलेगी तो अच्छा रैंक आपकी बिल्ट करेगी। बाकी Grand League की टीम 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 थ्री ये रहेगी। मैं बता दूँ यहाँ पे आज आप जाओ विकेट कीपिंग में एच पटेल के साथ, यहाँ पे मैंने लिया प्रियांक पांचाल को, यहाँ पे मैंने लिया तिलक वर्मा को, इसको लिया, यहाँ पे इसको लिया, इसको लिया। आप चाहो तो यहाँ पे एक चेंज और कर सकते हो। यहाँ पे आप एक चेंज करो, यहाँ पे आप एच पटेल को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा, तो आपने दोनों विकेट कीपर यहाँ से उठा लिया इनके। और यहाँ पे ये लिखा है Grand League की टीम थ्री ये रहेगी, चावला को कैप्टनसी दिया, वाइस कैप्टनसी नगास वल्ला को दिया है। तो कैप्टन तो मेरे I think small league की पहले टीम क्लियर कर दी, ये तीन Grand League की टीम दी, तो टीम जरूर ट्राई करना। और आपको मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर दिए। और एक टीम में आप तिलक वर्मा को भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। तो आप ये टीम भी क्रिएट कर सकते हो Grand League में। एक आधा चेंज करना ताकि आपस में हमारे सब्सक्राइबर्स का क्लैश ना हो Grand League में। और एक चीज़ जो मैंने आपको ऑप्शंस दिए हैं उनको जरूर ट्राई करना क्लिक करके अपनी टीम में। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना आपको वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया, आपको इसी का यूज़ करना है, तभी हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।